यहाँ पर थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आया है, ये सेलिंग प्रेशर आया है, उसके बावजूद भी I am very positive. मुझे ऐसा लगता है कि ये सेलिंग प्रेशर आना पूरी तरह से स्वाभाविक है। ये सेलिंग प्रेशर इसी लेवल के ऊपर आया है, 19,850 के आसपास ही सेलिंग प्रेशर आया है। मुझे लगता है निफ्टी दोबारा अटेम्प्ट करेगा और 19,850 को फिर से क्रॉस करने का एक सीन हम लोगों को देखने को मिलेगा। 19,850, उसके बाद 19,900 और फर्दर ऊपर फिर 20,000 की तरफ हमको निफ्टी जाता हुआ दिखाई देगा। तो मैं अभी भी इसको पॉजिटिव ही लेता हूँ। यहाँ पर अगर आप इस बात को भी गौर करिए, बढ़िया हायर हाई हम लोगों को बनता हुआ दिखाई दिया है, बढ़िया हायर लो हम लोगों को बनता हुआ दिखाई दिया है। यहाँ पर अगर हम मूविंग एवरेज क्रॉसओवर की बात करें तो हमको एम ए क्रॉसओवर भी जल्दी ही देखने को मिल सकता है। हमें 21 डेज और 50 डेज का बुलिश क्रॉसओवर यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगेन ये अपने आप में एक तेज़ी का ही संकेत है। सपोर्ट के लेवल्स के बारे में बातचीत करें तो आज के सपोर्ट पर चर्चा के लिए जो लेवल्स मुझको दिखाई देते हैं, आज का जो लो बना है वो लो ही अपने आप में एक सपोर्ट का लेवल है। आज का लो बना है 19,627। तो आप ये मान करके चल सकते हैं कि जो 19,600 का लेवल है वो अपने आप में बहुत ही मजबूत सपोर्ट के तौर पर दिखाई दे रहा है। तो I am still very positive about Nifty. और यहाँ पर अगर हम निफ्टी के अंदर आरएसआई की बात करें तो आरएसआई का लेवल हम लोगों को दिखाई दे रहा है लगभग, आरएसआई का लेवल आप देखिए ज़रा क्या दिखाई दे रहा है। आरएसआई का लेवल है लगभग सिक्सटी प्लस सिक्सटी वन के आसपास आरएसआई का लेवल दिखाई दे रहा है। तो ये आरएसआई का लेवल भी अपने आप में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव मुझको लग रहा है। That is very nice. ये मैंने आपको बताने का प्रयास किया निफ्टी के अंदर क्या सिचुएशन है। और निफ्टी के अंदर अगर मैं आपको ये बताने का प्रयास करूं कि ओपन इंटरेस्ट क्या बोल रहा है, तो ज़रा नेक्स्ट एक्सपायरी को हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट एक्सपायरी के ऊपर सिचुएशन आप लोगों के सामने। मुझे लगता है कि काफ़ी कुछ तो मैंने आपको बताया ही है मार्केट में, ड्यूरिंग द मार्केट मैंने आपको बताने का प्रयास किया है कि मेरा क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, और अभी भी मैं आप लोगों के सामने शेयर ही कर रहा हूँ कि किस तरह की स्थिति है। 23 नवंबर की एक्सपायरी के लिए निफ्टी के ऊपर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। आप देख सकते हैं सपोर्ट कितना ऊपर की तरफ शिफ्ट कर चुका है, बाप रे बाप, 19700 के ऊपर हम लोगों को सपोर्ट दिखाई दे रहा है और बिग सपोर्ट हम लोगों को दिखाई दे रहा है। रेजिस्टेंस की बात करें 19800 हम लोगों को रेजिस्टेंस के तौर पर दिखाई दे रहा है, 19850। लेकिन ये सारे रेजिस्टेंस टूटने वाले हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। जो एक्चुअल में मुझको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है वो 19900 का दिखाई दे रहा है।
19850 और 19900, ये दो रेजिस्टेंसेज हैं जो कि हमें अगले सेशंस के लिए दिखाई दे सकते हैं, लेकिन ये रेजिस्टेंसेज भी हम लोगों को ध्वस्त होते हुए मिलेंगे, ऐसा मेरा अनुमान है। अब अगर हम ओआई चेंज के बारे में बातचीत करें तो ओआई चेंज की सिचुएशन भी आप लोगों के सामने, मुझे नहीं पता कि आपका क्या पर्सपेक्टिव है, मैं तो डेटा के बेसिस के ऊपर बात कर रहा हूँ। गजब पी राइटिंग हम लोगों को दिखाई दी है 19,700 के ऊपर, 19,800 के ऊपर जरा पी राइटिंग देखो, look at P writing at 19,800, इससे आपको पता चल रहा है कि क्या हो रहा है। जो कॉल राइटिंग हो रही है वो 19,900 के ऊपर हो रही है। 850 जिसको हम एक रेजिस्टेंस के तौर पर देख रहे हैं, यहाँ पर तो कॉल राइटिंग हो भी नहीं रही है। जो सी राइटिंग हो रही है वो 19,900 के ऊपर हम लोगों को होती हुई दिखाई दे रही है। तो ये एक स्थिति है जो कि एक पॉजिटिव संकेत दे रही है, ठीक है जी। अब अगर हम बातचीत करें बैंक निफ्टी के बारे में तो बैंक निफ्टी के अंदर भी स्थिति मुझको थोड़ी सी पॉजिटिव ही लग रही है। हालांकि बैंक निफ्टी का जो प्राइस एक्शन है वो थोड़ा सा वीकर है। यहाँ पर मैं अगर कल के हाई को देखूं, कल कितने का हाई बना था, यस्टरडे हाई बना था लगभग 44,408 का हाई बना था, 44,408। और आज कितने का हाई बना है? आज हाई बना है, अच्छा नंबर नहीं है, 44,420 का हाई बना है। तो इन दोनों हाइज को अगर आप देखो तो एक पूरी कोशिश है बैंक निफ्टी की 44,400 के ऊपर जाने की। हालांकि यहाँ पर हमको लोअर लो बनता हुआ दिखाई दिया। आज के अगर हम लो की बात करें तो लगभग 44,064 का लो हम लोगों को बनता हुआ दिखाई दिया है। हम इस बात की उम्मीद करेंगे कि बैंक निफ्टी 44,000 के लेवल को होल्ड करे। नीचे की तरफ अगर हम सपोर्ट की बात करें तो हम सपोर्ट एक तो 44,000 के लेवल के ऊपर देख रहे हैं, 44,000 का लेवल एक सपोर्ट के तौर पर, और उसके बाद फिर यहाँ पर जो 50 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है इसको भी हम लोग वॉच कर लेते हैं। ये 50 EMA और 50 EMA का लेवल कितना कैलकुलेट होकर के आ रहा है, ये 43,978 पे कैलकुलेट होकर के आ रहा है, यानी कि ये लेवल भी लगभग लगभग 44,000 के आसपास ही है। तो अभी हम इस बात की उम्मीद करेंगे कि बैंक निफ्टी 44,000 के लेवल को होल्ड करेगा। अभी मैं इससे नीचे जाकर के बात करना ज़रूरी नहीं समझता हूँ। मुझे लगता है कि होपफुली बैंक निफ्टी 44,000 के लेवल को होल्ड करने का प्रयास करेगा। हालांकि आज जिस तरह की प्राइस एक्शन की स्थिति रही है, आरएसआई थोड़ा सा वीक हुआ है, बहुत वीक नहीं हुआ है, आरएसआई अभी भी बढ़िया है। आरएसआई आज 56 है। कल की बात करें तो कल आरएसआई लगभग कितना था, आरएसआई का लेवल था कल लगभग 57 के आसपास, तो आरएसआई में एक थोड़ी सी गिरावट हम लोग को आती हुई दिखाई दी है, लेकिन स्टिल इट इज़ 50 प्लस, तो दैट इज़ ऑल राइट। बाजार है, बाजार के अंदर कभी तेज़ी कभी गिरावट। मुझे ऐसा लगता है कि बैंक निफ्टी के अंदर भी हम लोगों को अच्छा मूवमेंट दिखाई देना चाहिए। अब अगर हम यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट की बात करें तो ओपन इंटरेस्ट भी जल्दी से मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ, समय कम ही बचा है, लेकिन इस कम समय में भी मैं आप लोगों के सामने अपना पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करना चाहूँगा। बैंक निफ्टी में मैं जो एक्सपायरी ले रहा हूँ वो आप लोगों के सामने मैंने प्रेजेंट करी है। 22 नवंबर की एक्सपायरी के लिए आप लोगों के सामने मैं ये प्रेजेंटेशन दे रहा हूँ। 22 नवंबर की एक्सपायरी के लिए देख सकते हैं यहाँ पर 44,000 का लेवल अपने आप में सॉलिड सपोर्ट के तौर पर दिखाई दे रहा है। और रेजिस्टेंस की बात करें तो 44,200 अपने आप में रेजिस्टेंस है, 44,300 अपने आप में रेजिस्टेंस है और वे फिर 44,400 का लेवल भी अपने आप में रेजिस्टेंस है। अनडाउटेडली यही स्थिति चार्ट के ऊपर भी है। यहाँ पर अगर हम वाई चेंज की बात करें तो वाई चेंज थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है बैंक निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी में अगर हम वाई चेंज की बात करें तो 44,200 के ऊपर हमको सी राइटिंग ज़्यादा दिखाई दे रही है, 44,300 के ऊपर भी हमको हैवी सी राइटिंग दिखाई दे रही है, 44,400 के ऊपर भी हमको हैवी सी राइटिंग दिखाई दे रही है। सपोर्ट की बात करें तो 44,100 के ऊपर हमको पी राइटिंग दिखाई दे रही है और 44,000 के लेवल के ऊपर हमको पी राइटिंग दिखाई दे रही है। निफ्टी और बैंक निफ्टी की तुलना करें तो बैंक निफ्टी रिलेटिवली थोड़ा सा वीक है, निफ्टी इज लुकिंग सॉलिड। मुझे लगता है बैंक निफ्टी भी जल्दी ही सॉलिड होता हुआ दिखाई देगा। तो हालांकि बाजार बंद हो चुका है, मुझे लगता है कि शुरुआत में मैंने जो बताया था उसके बेसिस के ऊपर अगर आपने कोई जजमेंट लिया होगा तो वो जजमेंट आप ऑलरेडी ले चुके होंगे, क्योंकि बाजार तो बंद हो ही चुका है। आज की चर्चा को मैं यहीं पे ही समाप्त करना चाहूँगा। आज की चर्चा को मैं यहीं पे समाप्त करना चाहूँगा। आज्ञा दिए मुझको, आप लोगों के साथ कल एक बार फिर से लाइव स्ट्रीम के माध्यम से मैं जुड़ूंगा। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। सभी लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा। Thank you so very much.